नमस्कार मैसेल्फ डक्टर केशी सोनी एसोसियेट प्रोफेशर इन जूलोजी लोहिया पीजी कॉलेज चूरू जैसा कि आपको पता है कि डिपार्टमेंट ऑफ जूलोजी की दोरा एंब्रियोलोजी की एक विशेश व्याख्यान माला का आयजन किया जा रहे है इसी व्याख क्या है कितने परकार्की होती है यह प्रकरती में कौन-कौन से प्राणियों पाई जाती है आर्टिपिशल मैथट के द्वारा इसको कैसे इंड्यूस किया जाता है क्या इसकी सिग्निफिकेंस है क्या इसके ड्रॉबेक्स है तो इन सभी पहलों पर मैं आपसे चर्चा होंगा और एक बार मैं मेरे डिपार्टमेंट की तरब से हमारे महाविद्याले की तरब से इस चैनल को देख रहे इस व्यक्यान को सुनने वाले सभी विद्यातियों और साथियों का हार्दिक अभिन्हंदन करता हूं गुड़ मॉर्निंग टू एवरिबोरी एनिमल किंगडम में संततियों का निर्मान एलेंगिक और लेंगिक दोनों विद्यों के द्वारा शंपन होता है लेंगिक विधी के द्वारा उत्पन संतती का मुख्य मक्षद, एगुनित यूगमकों का निर्मान और फटलाइशन के द्वारा दिवगुनित अवस्ता की पूने प्राप्ति लेकिन लोख नामक व्यगात ने पाया कि फटलाइशन संतती उत्पादीन के लिए कोई आशक नहीं है फटलाइशन नोट एसेंशिल फटलाइशन के अंदर विक्षित हो सकता है और यह परिगटना पार्थिनोजनसिस या एनिशिक जनन के नाम से जानी जाती है पार्थिनोजनसिस और पार्थिनोजनसिस द्वारा उत्पन शंतती पार्थिनोट्स कहलाती है पार्थिनोजनसिस वह प्रक्रिया है जिसमें संतती का निर्मान सुकानू के बिना कॉंट्रिबूशन के होता है पार्थिनोजनसिस और पार्थिनोजनसिस की परिखटना प्राक्रति रूप से हनी भी बदमक्ही में पाई जाती है वास में तत्य यह जो होते हैं उसमें पाई जाती है एफेट्स में पाई जाती है बीटल्स में पाई जाती है आर्टेमिया के अंदर पाई जाती है कुछ छिबकलियों में पाई जाती है और मनस्पति जगत में कुछ पादप पर जातिया हैं उनके अंदर भी एन इसेक जनर की घटना पाई जाती है और प्रयोकसाला में से आर्टिफिशल वीधी के द्वारा भी इसको इंड्यूस किया जा सकता है और कई फाईलम के अनिबल्स हैं जैसे काईनो डर्मेटा के कुछ प्राणी हैं कुछ मॉलस्का के प्राणी हैं एनलीडा के प्राणी हैं एफिबियन्स और कुछ मैमल्स में लेवरेटरी में भी क्रिट्रिम रूप से भी इस वीधी को इस वीधी द्वारा पार्थिनोट संत्रती को विक्सित किया गया है एनिशिक जनन की हिस्ट्री की बारे में मैं थोड़ी आपसे चर्चा करूँगा यह करोनलोजी में कुछ अब्जर्वेशन्स हैं जो मशूर फाइंडिंग्स हैं या माइलस्टोन फाइंडिंग्स हैं जिसमें पार्थिन असिस की दिशा में एक तरह की प्रॉग्रेस हुई है सबसे पहले सन 1800 में सबसे पहले डॉमेस्टिक चीकन्स को डिस्कवर किया गया एनिशिक जनन वीधी के द्वारा सन 1900 में डॉमेस्टिक पीजन्स को इस वीधी के द्वारा विक्सित किया गया 1936 में ग्रिगोरी पिंकर्स ने इस वीदी का उप्योग मेंड़क ए निशेटिक एंड़ों से ए निशेटित पार्थिनोर्ट रेबिट जो है उसको उत्पन करने में किया गया 1944 में डॉमेस्टिक टर्की का इस वीदी के द्वार उत्पादन किया गया 1944 में जैक लॉइब ने आर्टीबिशियल पार्थिनोर्ट रेबिट के द्वारा मेंड़क एंड़ों में इस वीदी को डवलप किया 1967 में डॉक्टर डेयमियोन चैप में ने पार्थिनोर्ड़्डिक वीदी जो है वो ड्वार्व हैमरेडड सर्क के लिदी के अंदर डिसकावर की है है आता है आटलायन opponents के सbooks कि मुखितया दो परकार है एक तो नेचुरल पाथों डिनसी और और Ciao ओंडेमिस वह है जो प्रकरति में पाए जाता है प्राकृतिक रूप से पाए जाता है और फीछ सारिक भाड़ी में ग्रित्रिम रिदी के द्वारा इसको इंड्यूस किया जाता है नेचुरल पार्थिनोंसिस भी दो परकार का होता है complete type और incomplete type या complete type से मतलब है कि जब colony की सभी सदस है entire colony का निर्मान जब एनिस एक जनन से हो तो ये विधी complete पार्थिनोंसिस कहलाती है और जब colony के कुछ सदसे लेंगिक विधी से बनते हैं कुछ सदसे एलेंगिक विधी से बनते हैं तो ये घटना incomplete पार्थिनोंसिस कहलाती है complete पार्थिनोंसिस भी दो परकार का होता है deploy type और haploid type deploy type में क्या होगा यहां पर जो अंडानू बनेंगे वह द्विगुनित परकार के होता है और haploid type में जो अंडानू बनते हैं वह एगुनित परकार के होता है अब द्विगुनित अंडानू की formation दो विदियों से हो सकती है meiotic type, amiotic type मियोटिक टाइप करते हैं कि यहाँ पर अर्शुत्री वाजन होता है miosis होता है फिर भी अवमद्विगुलित होते हैं और amniotic टाइप में miosis नहीं होता है या miosis कि कुछ stages absent होती है उसके करणिहापर avom जो बनता है वो द्विगुलित होता है Mewetic Type में Deployed Stage की जो स्थापना है Deployed Stage की जो प्राप्ती है वो दो विधियों से संफाधित हो सकती है एक तो Auto Fertilization के द्वारा एक Restitutions के द्वारा और Complete जो Parthogenesis है ये भी दो टाइप की होती है Open Type और Close Type तो ये एक Outline Framework Classification है Parthogenesis का Parthogenesis is divided into two types, natural and artificial. Natural Parthogenesis is also of two types, complete type and incomplete type. In complete type, entire column is formed by Parthogenesis. Complete type is also divided into two types, dephloid type and haploid type. In dephloid type, ovum is dephloid in nature, but in haploid type, ovum is haploid in nature. Dephloid condition is produced by two methods, by meiotic and by amiotic. In meiotic type, meiosis is present even though the ovum produce are deployed in nature. In amiotic type, meiosis is normally absent or some different type and ovum produce are deployed in nature. In meiotic type, deployed stage is formed by autofertilation or by restitution. In complete is also two types, open type and closed type. In the natural Parthogenesis, I will give you a detail in detail. In a few animals, Parthogenesis can be found in practice. In other animals, Parthogenesis can be found in practice. The natural Parthogenesis can be found in two types, complete type, incomplete type and cyclic type. Complete type, entire colony is formed by Parthogenesis. संपूर्ण का निर्मान एनिशेग जनन से होता है. लेकिन cyclic में entire colony is not formed by Parthogenesis. इसमें संपूर्ण का निर्मान एनिशेग जनन से नहीं होता है. Complete Parthogenesis में उत्पन होने वाले सभी सदस्य प्राइफिमेल होती है. लेकिन cyclic में colony में उत्पन होने वाले सदस्य नर और मादा दोनों परकार के होता है. Complete Parthogenesis में नर सदस्यों की संख्या कम होती है. यानि जो संत्ति उत्पन होती है उसमें female members ज्यादा होते हैं, male members कम होते हैं. जबकि cyclic अंदर ये ratio जो है इसमें नर सदस्यों से थोड़े ज्यादा होते हैं, मादा सदस्यों से थोड़े कम होते हैं. Complete type की जो फरिगटना है, ये मुख्यतिया पाई जाती है, platy helminthes के अंदर, rotifers में और वार्ष्पर में. और cyclic anisek zannan की घटना पाई जाती है, golf lie में, aphids में और rotifers में. Natural Parthenonesis दो परकार का होगया, complete type और incomplete type या cyclic type. Complete natural parthenonesis ये भी पूने दो परकार का होता है, deployed complete natural parthenonesis और haploid complete natural parthenonesis. Deployed type की जो parthenonesis है, इसको थैलिटोकी के नाम से भी जाने जाता है, इसके अंदर female जो है वो develop होती है, इसमें जो ओम मनता है वो द्वीगुनित परकार का होता है, और द्वीगुनित ओम से मादा सदश्यों का निर्मान होता है. द्वीगुनित अवस्ता जो है ओम की वो दो वीदियों के द्वारा शंपादित हो सकती है, एक तो meiotic type, एक amiotic type. तो meiotic type में meiosis होगा, फिर भी ओम द्वीगुनित होता है, amiotic type में meiosis थोड़ा divert type का होता है, उसके कारण उत्पन ओम दो परकार का होता है, और द्वीगुनित अवनिशेक जनन मुखेतिया प्लैटियलमिंथीस में, रोटिफर्स में और वास्प में पाई जाता है, हैपलोईड अवनिशेक जननन में अवनित ओम की फॉर्मेशन होती है, और ये अवनित अंडे नर पार्थिनोट के अंदर कन्वर्ट हो जाता है, ये परिखटना मुखेतिया अरेकनिट्स में, रोटिफर्स में, हाइमीन अप्टेरा में, कॉक्सीडिया में, कॉलियोप्टेरा में और थाइसेन अप्टेरा के सदश्यों में पाई जाती है, डिपलोईड अप्लीट नेचुरल पार्थिनरसिस, जैसा मैंने बताए कि दो की होती है, मियोटिक टाइप और अमियोटिक टाइप, तो इसकी जो पर्थम टाइप है, मियोटिक टाइप, मियोटिक टाइप में क्या होगा, मियोसिस इस परजेंट, यहापर मियोसिस उपस्तित होता है, लेकिन यहापर जो अंडे बनेंगे या अंडानों बनेंगे, वो वो द्वीगुनित परकार के होते हैं और इन अंडानों की द्वीगुनित प्रावस्ता जो है deployed stage है वो दो वीधियों के द्वारा संपादित होती है एक तो by auto-fertilization और second method में by restitution auto-fertilization में क्या होगा in this process polar bodies are formed इस वीधि में oogenesis के दोराण polar bodies बनती है लेकिन ये polar bodies secondary oocyte के साथ fuse हो घाती है यह पर जब polar body बन रही है वो भी agonit है secondary oocyte जो बन रहा है वो भी हहाँ पर agonit है लेकिन agonit secondary oocyte के साथ agonit polar body जब fuse हो जाती है तो इनके fusion से द्विगुनित प्रावस्ता होती है और इस विधी द्वारा उत्वन ओवम डिपलोईड नेचर का होता है ये विधी मुखेते आये कि ये स्नेल है आर्टेमिय सलाइना इसके अंदर ये विधी पाई जाती है आर्टेमिय सलाइना रेस्टिटूशन में क्या होगा? इस विधी में अर्शुत्री वाजन फर्स्ट उजनेशिस में मियोसिस फर्स्ट है वो सामयने परकार का होता है लेकिन यहां पर उत्पन केंदरक जो होते हैं वो पर्थक नहीं हो पाता है नुकलाइट ड़संट सेपरेट इसके बाद में फिर मियोसिस सेकेंड होता है और मियोसिस सेकेंड है वो एक परकार का माइटोसिस होता है एक परकार का सुत्री विहाजन होता है एक परकार का हॉमोटीपिक डिविजन होता है इसलिए यहाँ पर जो ovum बनेगे वो भी दिगुनित परकार के होगे तो meiotic type में meiosis होता है लेकिन थोड़ा भीन तरीके से होता है और यहाँ पर उत्वन ovum जो है वो deployed परकार के होता है और restitution वीदी जो है यह lepidoptera के सदस्यों में पाई जाती है इस figure में आप देख रहे हों दोनों वीदिया ओटो फटलाइशन और restitution ओटो फटलाइशन में यह जैसे primary oocyte primary oocyte है यह दिगुनित होता है डिपलेट होता है इसके अंदर meiosis first हुआ और meiosis first में second oocyte बना haploid परकार का first polar body बनी haploid परकार की इसके बाद में क्या होगा यह secondary oocyte के साथ polar body जो है यह fuse हो जाती है secondary oocyte के साथ polar body fuse हो जाती है और इनके fusion से यह diploid oom की formation होती है और यह परिखटना autofatelastic नाम से जानी जाती है जबकि restitution में यह primary oocyte जो की diploid nature का है इसे meiosis first हुआ meiosis first होने से दो इसमें एगुनित केंद्रक बन गए लेकिन यहाँ पर karyokinesis तो हो गया लेकिन cytokinesis नहीं हुआ है केंद्रक divided हो गया लेकिन koska-dariv का भाजन नहीं हुआ है और इसके अंदर दोनों केंद्रक है वो इसके अंदर present है इनके अंदरके kromosome जो है वो equator के ओपर arrange हो जाते है इसके बाद में इसमें फिर meiosis second होता है और meiosis second वो एक परकार का सुत्रिभाजन ही होता है इसलिए यहाँ पर जो ohm बनेगा यह भी diploid nature का होगा और यहाँ पर जो polar body बनेगी वो भी diploid nature के होगी तो यह दो इसके अंदर method हो सकते हैं by auto fertilization और by restitution deployed complete natural pathogenesis यह पहले वाली slide का एक थोड़ा यह pictorial aspect है इसमें यह जैसे maturing एक meiosis first इसके अंदर absent है meiosis second present है meiosis second present है तो यह दिवगुनित ohm जो होता ही इसके अंदर यह बनता है और यह amniotic type की बरगटना है amniotic में क्या होगा कि meiosis first नहीं होता है और meiosis first है उसी में गुन सोत्रों की संख्यादी होती है meiosis first absent है meiosis second present है और meiosis second है वो इतरह का सुत्री भाजन होता है इसलिए यहाँ पर जो cells जो बनेगी ohm या polar bodies वो diploid nature की होती है second type है में haploid complete natural parthenonesis इस वीधी में pathogenesis के अंदर जो ओजनेशिस की परक्रिया है वो normal है और ओजनेशिस जब normal होता है तो इसके अंदर agonit आवम की formation होती है और यह agonit अंडी जो होते हैं यह नर सदश्यों में convert हो जाते हैं यहां पर agonit अंड्रों से जो संत्ति बनेगी वो नर परकार की होगी male सदश्य यहां पर उत्पन होते हैं और यह वीधी arachnids में rotifers में hyvenoptera में, kolioptera में, thysinoptera में और coxodia के सदश्यों में पाई जाती है इस flow chart में आप जैसे देख रहे हो इसके अंदर meiosis का संपादन जैसे हो रहा है primary ucite इस बाद में यह haploid ovum बना और यह haploid ong, haploid सदश्य से के अंदर यह convert हो जाता है और यहां पर haploid सदश्य से जो बनते हैं वो primer होते हैं, मादन नहीं होते हैं इसी का एक figure जैसे एक हो रहा है यह जैसे कोई female है, stem cell है जो कि diploid परकार की है इसके अंदर अर्थ सुत्री भाजन हुआ meiosis हुआ meiosis हुआ तो इसके अंदर agonit ovum बना इधर यह agonit ovum बना अब जिस agonit अंडानू का निशेचन नहीं होता है तो वो अनिशेचित अंडा agonit नर के अंदर convert हो जाता है और जिस अंडे का fertilization होता है वो diploid gigot में convert हो जाता है और यह diploid gigot female के अंदर convert हो जाती है तो मदमख्यों में जैसे देखा होगा कि honeybee में तीन त्रे की cast पाई जाती है इसके अंदर राजा होता है king या drone जो के agonit होता है और नर सदस्य होता है fertile होता है और इसमें जो राणी है वो द्विगुनित है fertile है और इनके जो स्रैमिक हैं सैनिक जो है workers वो diploid होते हैं लेकिन infertile होता है और worker की infertility का मुखे कारण यह होता है कि राणी मक्खी के द्वारा एक फिरोमोन स्रैमिक होता है 9-oxy-decinoic acid इस फिरोमोन के करण workers में ogenesis की किरिया रुख जाती है ogenesis inhibit हो जाता है यदि किसी कारण वाद से राणी मक्खी की मृत्व हो जाए उस case में कुछ worker सदसे जो superior quality के हैं यह worker female इनके दर ogenesis के पर क्रिया स्टार्ट हो जाएगी और वो ब्रानी की तरह present जो होती है वो करने लगश जाती है यह कुछ से comparative flow chart जैसे इस slide में मैंने दिखाए है लेंगिक प्रिजनन में क्या होगा sexual reproduction में miosis होता है और miosis होता है तो इसमें haploid over बनता है haploid sperm बनता है दोनों haploid gamet के pronucleic fusion हो जाता है diploid gigot बनता है इस diploid gigot के अंदर फिर cleavage होता है gasulation होता है nudulation होता है और विगुनित संत्रती का यहाँ पर निर्माण हो जाता है यह लेंगिक प्रिजनन का flow chart है haploid parthymnesis के अंदर miosis हुआ और miosis के द्वारा agonit अंडे बनता है और यह agonit अंडे नर सदेश्यों के अंदर agonit नर के अंदर यह परिवर्टित हो जाता है deployed parthymnesis यह जैसे दो example यहाँ कोट किये मैंने एक तो auto mixes type का एक fo mixes type का auto mixes type में miosis हुआ और agonit सदेश्य यहाँ पर बने agonit अंडा बना इस ओम के अंदर chromosome का replication होता है और deployed stage बन जाती है या इधर इनका दूसरी cells चे साथ ही fusion हो जाती है auto fertilization type का और उस case में यहाँ पर यह deployed gigot बनता है और यह deployed gigot फिर दिगुनी सदे से कंदर यह convert हो जाता है apomixis में क्या होगा कि mitosis होता है meiosis proper परकार का नहीं होता है या यह कहिए meiosis first इसमें absent है direct meiosis second हो रहा है और direct meiosis second हो रहा है तो इसमें जो वो बनेगा वो deployed परकार का होगा और deployed परकार का होता है तो यहाँ पर जो सर्तरती बनेगी वो भी इसमें deployed परकार की होती है तो यह एक comparative flow chart है, लेंगेफर्जनन में संत्रती कैसे बनती है, एगुनित एगुनित संत्रती कैसे बनती है, और एपो मिक्सेश में डीगुनित संत्रती कैसे बनती है, अब इसके second जो पार्ट है, शाइकलिक नेचुरल पार्थि नोजनेसिस शाइकलिक या इनकप्लीट इस वीधी में एनिसेक जनन के साथ साथ लेंगिक जनन भी होता है इसके कुछ एक्जामपल मैं आपसे शेर करूँगा जैसे गॉल्फ लाइ गॉल्फ लाइ में क्या होगा कि प्रति वर्ष एवरी यर वन जनरेशन इस पार्थिन जनरेशन इस एक जनन से बनेगी एक पीडि लेंगिक जनन से बनेगी और ये बारी-बारी ये परक्रिया जो होती है वो चलती रहती है एफीड और रोटीफर्स में सेक्शुल फेज टेक्स ब्लेस अप्टर मैनी पार्थिन नेटिक जनलेशन तो एफिट और ओटिफर्स में क्या होता है कि पहले एनिसेग जनन की 7-8 पीडिया चलती है और जब बार-बार एनिसेग जनन होता है तो संतती धेरे-धेरे कमजोर हो जाती है और उसके वीगरनेस को वापिश डेवलब करने के लिए रिजूविनेट करने के लिए इसमें फिर लेंगिग जनन होता है लेंगिग जनन एक बार हो गया उसके पिर इसके अंदर एनिसेग जनन प्रार्यम हो जाता है तो एफेट्स और और्टिफर्स में इस विदी के द्वारा एनिशेक जनन संपन होता है। गौल मिजेज के अंदर लार्वा रिप्रोडूसेज पार्थीनो जनेटिकले। इन आडवर्स कंडिशन, मेल और फीमेल्स वर फार्म्ट विष्रूसेज बाइ सेक्शूल मेथड एंद प्रोडूसेज पार्थीनो जनेटिकले। और adverse condition जब होती है, पर्टिकॉल फिस्तितियां होती है, तो इसमें नर और मादा सदे से उत्पन होते हैं, और वो लेंगिक जनन के द्वारा लेंगिक बीडी का उत्पादन खरते हैं। cyclic parthenogenesis भी दो तरह की होती है, एक तो open टाइप और एक close टाइप, open टाइप में क्या होगा? In this method, before sexual form, many parthenogenetic generation passed away, तो इस विदि में लेंगिक PD डवलप हो, लेंगिक sexual form डवलप हो, उससे पहले एनिशिक जनन द्वारा उत्पन संतितियों की कई PD बन जाती हैं। इट में भी deployed type और इट में भी haplode deployed type, तो open टाइप जो है ये दिगुनित परकार की भी हो सकती है, एगुनित दिगुनित परकार की भी हो सकती है, और ये विदि मुखे तया, effeats में पाई जाती है, rotifers में पाई जाती है। क्लोज टाइप में क्या होगा? इन दिस टाइप, sexual form directly developed from the gigot, इसमें लेंगिक PD है, वो direct gigot से developed होती है, इसमें एनिशेख जनन की इतनी संततिया नहीं होती है, और इट में भी deployed type और इट में भी haplode deployed type, ये भी दिगुनित परकार की हो सकती है, एगुनित दिगुनित परकार की हो सकती है, और ये विदी मुखेतिया गौल फ्लाइज के अंदर पाई जाती है, इस figure में आप देख रहे हो, open type, close type, open type में ये जैसे stay mother है, suppose, stay mother है, ये दिगुनित है, इसके अंदर एनिशेख जननन हुआ, इसे दिगुनित संतति बनी, इस संतति में फिर एनिशेख जनन के द्वरा संतति बनती रहती है, अब बार बार जब एनिशेख जनन होता है, तो संतति की वीगरनेस जो होती है, वो दिरी दिरे खतम हो जाती है, अब इसमें अंतिम जो बने की फिमेल ये है, stay mother, अभी stay mother के अंदर दो तरे की परिकटने हो सकती है, इसमें एगुनित अंड नॉर्मली होगा एगुनित संतती में और यह एगुनित सुकणु मनेगा यदर यह जो द्विगुनित संतती है इसके अंदर नॉर्मल उजनेशिस होगा इसके अंदर हैपल dried Omm मनेगा अब इधर यह हैपलोईट स्वंप इधर यह हैपलोईट लोम इन दोनों का fertilization हो जाता है और यह diplod gigot बन जाता है और यह diplod gigot वापिस यही original stage जो होती है वो आ जाता है तो इस open type में आप देख रहे हो स्टाटिंग में साटाटवीर जोरा एनिसएक जनन के द्वारा उत्पन होती है और एनिसेक जनन होनेक बाद इसके अंदर आदर इसके द्वारा शुकन का production होगा यहांपर फिमेल दीगुनित है इसल01 मीयाल essa 올 agora ओंज का production बन जाता है close type में क्या होगा close type में any six general की एक ही PD होती है कई PD नहीं होती है और single generations के द्वारा इसमें stay mother बनती है जो की deploy type की है अभी से stay mother में deploy अवम बनेगा haploid इनके अंदर अवम बनेगा तो haploid अवम जो होते हैं तो नर्व सदेशयों में convert हो जाते हैं और diploid оम जो होते हैं ये diploid सदेशयों में convert हो जाते हैं अब यहां पर male है वो haploid है और female है वो diploid है اب handler male के अंदर mitosis के द्वारा पनता है और diploid female में meiosis के द्वारा omm बनता है इन दोनों एगुनित यूगमकों का fusion होता है और ये diplozygote जो होता है वो बच जाता है तो यहाँ पर जो cyclic parthymnesis है ये दो टाइप का हो गया एक तो खुले परकार का एक बंद परकार का तो खुले परकार में तो क्या है कि एनिसेक जनन की कई पीडियां होती है फिर एक पीडि लेंगिक जनन की होती है फिर वापिस एनिसेक जनन की कई पीडियां होती है फिर लेंगिक पीडि होती है लेकिन यहाँ पर बारी-बारी एक जनरेशन एनिसेक जनन की और एक जनरेशन लेंगिक जनन की तो बारी-बारी यह process इसके अंदर यह चलता रहता है अब है पार्थिनोनेसिस का second part artificial पार्थिनोनेसिस पूर्वे में जो मैंने slide share करी है वो सारी natural aynesic yanithaksey ती प्रकर्थिनोनेसिस the eggs which always developed into the young individual by the fertilization sometimes may develop parthenogenetically under certain artificial conditions and this type of pathogenesis is known as artificial pathogenesis. The artificial pathogenesis may be induced by various chemicals and physical agents. तो कृत्ति में इस एक जन्न जो होता है ये प्रयोक शाला में induced अपन कर सकते हैं और इनके कई कारक हैं ये कारक physical agent की रूप में हो सकते हैं chemical agent की रूप में हो सकते हैं biological agent की रूप में हो सकते हैं तो artificial pathogenesis इस पर मैं मुक्के रूप से यहां पर आपसे शेयर करूँगा यह स्लाइड जो है यह कोई ज्यादा इंपॉर्टन नहीं है इसमें कुछ एक्जामपल हैं जो साइंटिस्ट के द्वारा जैसे डवलप किये गए सबसे वेलेजर से बार्जियर अठारा सो से तालिस इन्होंन क्या किया कि रेशम के कीड़े की जो अंडे थे सिल्क मूत के जो अंडे थे इन अंड़ों को इन्होंने सूर्ज के प्रकास के द्वारा उप्चारित किया टीटेट विट सनलाइट और सूर्य के प्रकास से परिवर्धन जो है उपरारब हो गया इसके विशाथ टीको मिरॉफ 1866 इन्हों ने क्या किया कि जो एन इसे चीज जो अंड़ा था इसको रगड़ा रविंग करी और रगड़ेक बाद में इसको बहुत ही डाइलोट हाइड्रो को S2SO4 सल्फूरिक एसिट के द्वार अप्चारित किया तो यह पाया गया कि इन एनिसीच अंड़ों के अंडर परिवधन के लिए प्रारब हो गया इसके पसाथ हर्टविग ने 1896 में सी अर्चीन के अंड़ों को कंसंट्रेट सेलाइन सॉलूशन के द्वार अप्चारित किय और शांद्रेर लवनियविलेन के दौर अप्चारित करने पर पाया कि इनके अंडर परिवधन पर्कण्रिया है वो प्रारब होगि नोईब ने संद्र weed उर्यों में सीर्चीन के अंड़ों को हाइप अले सॉले सन्ज के द्वार अप्चारित किया और हाइप अले solution के द्वारा उप्चारित करने पर पाया गया कि इन अंडों के अंदर परिवर्धन पर क्रिया है वो प्रार्म होगी तो यह कुछ स्थक्रेंस की रूप में लेवरेटर्य में संपाजित किये हैं परिवर्धिएर के द्वारा के द्वारा हर्ट वी के द्वारा और दोईब के द्वारा ई निसह एजनन को या तो प्रे रीट करते हैं या या एनिशिक जनन के उत्पन होने के लिए, पार्थिनोट्स के उत्पन होने के लिए उत्तलदाई होते हैं, इन एजेंट्स को मुखे तेया दो सेडियों में जैसे डिवाइट किया है, फीजिकल एजेंट, केमिकल एजेंट, मुखे फीजिकल एजेंट्स में मैं चुर्चा क करो उसमा के दवार आपचारित करो वो एल्ट्रावुल्य छीद्ञ के नडर परिवथन प्रक्रिया प्रारम हो जाती आप हाई कॉल्टड। अव्यवार लोग होता सरे हैं वह भी ऐल्ट्रावॐलेट ट्भेलन है यह वयलीट्रेस से यांदी ओं को प्चारित के जाए तो उसके अंदर एनिसेग जनन की प्रक्रिया प्रार्यम हो जाती है और स्वाटिक प्रेशर के द्वारा भी एनिसेग जनन की प्रक्रिया प्रार्यम हो जाती है पॉइंटेड निडिल के द्वारा भी एनिसेग जनन की प्रक्रिया प्रार्यम हो जाती है जैसे मालो मेंडक का यदि ओम हो और इस ओम को एक नीडिल को गरम करके हलका सा गरम करके उसके जैसे टच करो तो टच करने पर एगुनित ओम को ऐसा मैसूस होता है जैसे इस्वर्म उसके कॉंटेक्ट में आया है और निडिल के टच करते ही इस एगुनित ओम के अंदर परिवर्धन किरिया या विद्लन पर किरिया जो होती है वो प्रारभ हो जाती है अलागि इसमेडल्ट मेंड़क की फॉर्मेशन नहीं होती है वो अलग बात है क्योंगे आर्टीव से लवीदी में जातर एम्ब्रियो की फॉर्मेशन होती है और बात में उनकी डैथ हो जाती है अडल्ट की फॉर्मेशन बहुत रेर केस में होती है कुछ एक्जांपल है वो इसके अंदर मैं आपसे सेर करूँगा दूसरे जो कारकरी है chemical agents तो chemical agents में जैसे hypertonic solution अलप परास्री विलियन ये दियोम को hypertonic विलियन के द्वारा उप्चारित किया जाए तो उनके अंदर परिव्रधन परक्रिया प्रार्यम हो जाती है हाइपर्टॉनिक शॉलिशन अतिप्रास्री विलियन ये दियोम को हाइपर्टॉनिक विलियन के द्वारा ठीट के जाए तो इसके अंदर क्लिवेज परक्रिया प्रारिम हो जाती है CO2 कार्बन डाय अक्साइट के दोरा उप्चारित करें तो इसके अंदर पार्थिन्सिस प्रार्यम हो जाता है केल से माइनों के दोरा उप्चारित करें तो एनिसे एक जनन प्रार्यम हो जाता है अमले और चार के दोरा यहाँ पर प्रबल लंबल प्रबल चार नहीं है दूरबल लंबल और दूरबल चार के द्वारा यदि ओम को उप्चारित करें तो उसके अंदर परिवधन परक्रिया प्रार्यम हो जाती है उदासी लवनों से उप्चारित करने पर एनिसेग जनन प्रार्यम हो जाता है एलकलोइड के उप्योक से ऐनीसिक जयनन PRAGFR हो जाता है और कई बार blood plasma और embryo के extract के mixer में यदी को अपर्चारित किय जाए तो उस case में भी ऐनीसिक जयनन की परखुर्या PRAGFR हो जाती है तो ऐनीसिक जयनन को अपरेट करने वाले जो कारत हैं यह Parthenogenetic access कहलाते हैं एजन्ट से फीजिकल एजन्ट की रुप में हो सकते हैं और केमिकल एजन्ट की रुप में हो सकते हैं यह यहाँ पर वही फिकर इसमें दिखाया है यह जैसे ओम है इनों को केमिकल इस्टिमलेस दी गई है स्योटू की द्वारा पॉर्टिसम क्लोराइट के द्वारा हाइपर टॉनिक सॉलिशन्स के द्वारा और इस उदीपन के करण इसके अंदर एजन्ट की परक्रिया जड़े वो प्रार्यम हो जाती है है अब है कि आउटपूट स्रिफ क्या है एनिसेग जनल का आटिवसेल पार्थन नेस्टिस के द्वारा डवलपेंट कहां तक पॉस्वर है तो इसमें कुछ एनिमल तो ऐसे हैं जिसमें अप्टू एम्ब्रियो तक की फॉर्मेशन होती है कुछ में एडल्ट की फॉर्मेशन भी हो जाती है तो यहां पर कुछ रिये लग जाम फलाए हूँ आपसे डिसकस करूँगा जैसे चुहों के अंदर चार कोशी का प्रावस्था तक यानि सेकंड क्लिवेश तक आर्टिव सेली विदलन की प्रक्रिया है वो सब्भादित होती है हैमेस्टर में ब्लास्टो सीस्ट प्रावस्था तक डवलप्मेट हो सकता है गीनिया पिक में ब्लास्टोस्स ज्यस्त तक डौफ्मेट हो सकता है मेड़क में ब्लास्टलर स्टेज तक एयन नि सेग जनन द्वारा परिवदन हो सकता है यहां पर अड़ल्ट की फॉर्मेशन्स नहीं हो रही है लेकिन कुछ एनिमल हैं जिसमें एनिशेख जनन द्वारा अडल्ट की formation हो जाती है जैसे सी अर्चिन में अडल्टी स्टेज तक development हो सकता है तारा मसली में अडल्ट स्टेज तक development हो सकता है कुछ फ्रॉक की generic species है जैसे बूफो टाइप की जो मेंड़क है बूफो एंडर्सोनाई उन में भी कई बार अडल्ट से तक development देखा गया है और rabbit में भी अडल्ट से तक एनिशेख जनन द्वारा परिवर्दन जो है वो देखा गया है तो कुल्डला के कृत्रिम एनिशेख जनन द्वारा embryo की formations भी होती है incomplete embryo की और कुछ प्राणि में अडल्ट एनिशेख जनन की संतती है वो development इसमें हो सकती है अब significance अब एनिशेख जनन के कुछ फाइदे भी है तो कुछ इसकी कमिया भी है कुछ इसकी advantage भी है कुछ इसकी disadvantage भी है तो मुखे advantage क्या है वो मैं आपसे discuss करूँगा एनिशेख जनन president का एक सामने तरीका है it is a simple method of reproduction एनिशेख जनन के द्वारा लाबदायक उत्वरवर्ति तलक्षन जो होते हैं उनकी स्थापना हो जाती है establishment of useful mutant characters citation of commercial theory of inheritance तो वलसागती का जो गुंसूत्र सिधान्त है उसकी व्याक्या उसकी explanation एनिशेख जनन के द्वारा पूर्तियास पस्थ होती है elimination of population इसमें नर और मादा सदस्यों के भी इसमें समागम क्या उशक्ता नहीं है no role in evolution हुद्विकास में इसका कोई रॉल नहीं है control of sex ratio इसके द्वारा population में नर और मादा सदस्यों का जो ratio है नर और मादा कनपाद वो इसके द्वारा सुथाई control हो जाता है it is a method of rapid breeding तिवर प्रेजडन की एक युक्ती है control of sex ratio sex ratio का इसके द्वारा control होता है it is a method of reproduction in hybrids तो संकर परजातियां जो होती है जैसे खचर है टटू है इसके अंदर भेकरी है जैसे लाइगर है टिगलियोन है उनमे ऐनिसेग जनन के द्वारा संतती का production हो सकता है अब इस विदी के कुछ कम्या भी है disadvantage disadvantage में एक तो इसमें crossing गवर नहीं होता है जो crossing गवर तभी होता है जब normal root में gamit का production हो normal root में spermatogenesis oozenesis की गटना जब संपादित होती है तो ही gene meaning में होता है जब अर्शुत्रिवाजन ऐसा मैंने परकार का होता है तो crossing गवर प्रॉपर नहीं होता है इसमें कोई नए recombinations नहीं बनता है एनिसिक जणन उद्विकास के लिए suitable नहीं है it is not suitable for evolution इसके लगा जो पार्थिनोट संततिया बनती है उसमें अन कोलन बहुत कम पाई जाता है they are least adapted इन संततियों के विलुक्त होने की समावने बहुँ ज़्यादा रहती है chances of elimination and extinction इसमें male partner है वो प्राए isolate रहते है male partner की जूर्ट नहीं पड़ती है male partner को इतनी तवज़ों नहीं मिलती है और एक बार आज के 20-25 साल पहले दिन्मान में एक जिन एक आती थी उसमें एक article आया था मनुश्यक संधर में कि अब बच्चे पैदा करने के लिए मर्दों की जोरूरट नहीं रहेगी यह कल्पना उसमें की है जब cloning पे experiment चल रहे थे और यह संभावना जताई जा रहे थी बच्चे पैदा करने के लिए बच्चे पैदा करने के लिए बच्चों की जोरूर्ट नहीं रहेगी और यह article अब इसमें एकदम हंडेट परसेंट प्रूर्व है sexual reproduction is essential after many generations of path illnesses अब NSX जनन में क्या होता है कि जब 10-12 PD NSX जनन द्वारा बन जाती है तो संतती कमजोर हो जाती है विगरनेस की दर्स्टी से और तब उसमें लेंगिक प्रेजनन का होना आवश्यक है और लेंगिक प्रेजनन होते हैं तो उसमें genetic material का exchange हो जाता है और संतती होती है वो वापिस regionate हो जाती है और regionate होने बाद में इसमें फिर 57 PD फिर NSX जनन की हो जाती है तो ये cyclic जो परिकटना है ये लेंधर चलती रहती है तो ये कुछ कमिया है इस NSX जनन की ये कुछ इसमें ये लगजांपल है जो भी हाल ही में विग्यानिकों के द्वारा अफजर किये गए है जैसे कॉमडो ड्रेगन जो है कॉमडो ड्रेगन में पैट्रिक बैरी एक साइंटिस्ट है और इन्होंने चीडिया घर के अंदर कॉमडो ड्रेगन में एन शीक जन्दन द्वारा एगुनित संतती को उत्पन किया है और इनका ये आर्टिकल है ये पब्लीश भी हुआ है मेकजिन्स के अंदर निउस्पेपर के अंदर इसमें आप देख रहे एगुनित अंड़ा है और इस एगुनित अंड़े से ये हैचिंगे द्वारा एगुनित संतती है वो बाहर लेकल रही है ये रियल पिक्चर है काउमडो डोगन का इसी तरह सार्क मसली के अंदर भी एन शीक जनन की संतती ये जैसे हैमरेड सार्क है स्पिर ना हैमरेड सार्क में भी एन शीक जनन द्वारा एगुनित बच्चे है वो डवलत किये गए है एक्वेरियम के अंदर इसी तरह ये जो लिजार्ड्स जो है मॉबूया या स्किंक जैसी इसमें आप देखरों ये तो पैरेंट्स है मदर है और ये इनके एन शीक जनन की संतती है इनके अंदर कलर पैटर्न भी थोड़ा वेरियेबल टाइप का होता है और साइज भी इनकी तुलना में छोटी होती है ये एफीट का जैसे फिगर है तो एफीट के अंदर भी एन शीक जनन द्वारा संतती प्रण होती है और इसमें आप देखरों ये फिमेल है और फिमेल के ये एक्स्टरनल जननाइट एलिया से गॉनेफाइसिस के द्वारा ये एगुनी सर्दस से जो है वो बाहर निकल रहे है ये वही सार्क सार्क की जैसे एन शीक जनन की संततियों का ग्रूप है ये मैमल्स हैपलोड मैमल्स अब ये एक कंपेरिटिव टेवल दिखाई है एन शीक जनन और हर्मेफोडाइटीजम में क्या क्या डिफ्रेंस है तो पार्थिन नेसिस में रिप्रोडाइटीजम में नीशेचन पर क्या नहीं होती है लेकिन यहाँ पर सेल्फ अटलाइशन गटना होती है इसमें एगोनित संततिय उत्पन होती है हैपलोड आफ स्प्रिंग्स अर प्रोडूस्ट इसमें डिपलोड संततिय बनती है डिपलोड आफ स्प्रिंग्स अर प्रोडूस्ट ये गटना इंसेक्ट और लॉवर प्लांट्स में पाई जाती है यह घटना स्नेल अर्थ वर्म और कई पोधों में पाई जाती है इसमें मैटिंग पार्टनर क्या अवशकता नहीं होती है जबकि इसमें मैटिंग पार्टनर क्या अवशकता होती है यह कुछ fundamental पार्थिनोजनेसिस और हर्मेफ्रोडाइटिजम में क्या डिफ्रेंस है फाइनल सिग्निफिकंश दा पार्थिनोजनेसिस सर्व एस दा मीन्स और डिटर्मिनेशन अफ शेक्स इन दा हनी भी एंड वाश्र तो हनी भी में जैसे मैंने आप से डिसकस किया कि इसकी छाते के अंदर सोसाइटी के अंदर तीन परकार के सदसे मिलते हैं ड्रॉन, क्वीन और वर्कर्स ड्रॉन जो होते हैं वो एगुनित होते हैं नर होते हैं, फर्टाइल होते हैं रानी जो है वो deployed है, female है, fertile है। इनफर्टाइल है, लेकिन नहीं नहीं है, infertile है। और worker की infertility का मुख्य region, रानी मधमख्य के द्वरा pyrumon कसरा होना। तो जब तक छाते में रानी मक्ही है, रानी मक्ही के द्वारा नाइन ओक्सी, डैसिनोइक असीड सा भी थोता रहेगा, और स्फिरोमोन की स्मेल के करण वर्कर्स में उजनैसिस की जो घटना है वो अब वन दित रहती है। तो वन सागती का जो गुण सूतर सिधान्त है, वो अनिशेख जनन के द्वारा फूली सपोर्टेट किया गया है। पार्थिननैसिस is the most simple, stable and easy process of production. तो प्रणन का ये सबसे समाने तरीका है, इस्थाही तरीका है और एक सरल तरीका है। पार्थिननैसिस eliminates the variation from the population. दा पार्थिननैसिस is the best way of high rate of multiplication in certain insects, लाइक एफिट्स. तो एफिट्स के अंदर जो संतती का उत्पादन है, ऐसंख है, है हजारों लाखों की population जो बनती है वो ऐनिशेख जननन के द्वारा ही डवलक होती है। तो यह कुछ final significance आज का यह एनिशेख जननन का व्याख्यान और इस अंदर में आप कोई question पूछना चाहें, कोई query हो, आपको कोई संका हो, समादान हो, आपके carrier से समद्दित आप कोई guideline चाहें, तो आप ए-mail के द्वारा संपर कर सकते हैं, वार्टसब नंबर के द्वारा संपर कर सकते हैं, और महाविध्याले में आके संपर कर सकते हैं, यह एक बहुत पुरानी painting है लगवग, 400 साल पुरानी, और इसमें चित्रकार्ने पार्थी नोट, एनिसेक्स जनन द्वारा अपने human की जो उत्पती है, यह haploid female है, इसको इस चित्रके महादेमसिस में दिखाया है, जो पार्थी नेसिस का एक meaning यह भी है कि कुवारियों के द्वारा उत्पती, ओफस्रिंग, प्रोड्यूस्ट बाइदे विर्जिंट्स, तो आपने वेख्यान बहुत ध्यान से सुना, इसके लिए मैं मेरी तरफ से, डिपार्ट्मेंट की तरफ से, हमारे महाविदालिक तरफ से, मैं आपका हार्दिक, अब ध्यंदन करता हूं, एक बार पूने, थैंक यू, वेरी मच, वे कुते, एक एवे क्लेवान इसे, वे क्रेटे, पाड़ मेक हूं, एक अब जडिया।